Welcome back to my YouTube channel. Hope आप सब ठीक होंगे। आज इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे GENERAL STEPS IN JUICE PROCESSING, कौन-कौन से स्टेप्स हैं एंड उनकी क्या इंपॉर्टेंस है। उसके बाद हम पढ़ेंगे कौन-कौन से एंजाइम्स यूज़ किए जाते हैं fruit juice को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, जैसे कि pactinase, cellulase एंड hemicellulase. तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। जूस एंड जो जूस प्रोडक्ट हैं वो बहुत importent सेगमेंट है टोटल प्रोसेस्ड फ्रूट इंडस्ट्री का। जो जूस प्रोडक्ट्स हैं उनको मार्केटेड किया जाता है एज रेफ्रिजरेटेड या फिर shelf stable juice, frozen juice, उनको डिफरेंट वैरायटी ऑफ पैकेजेस में पैक करके and with emphasis on functionality, health benefits, ठीक है, health attributes, new flavour, new blends and कई जूसेस को तो फोर्टिफाई किया जाता है विटामिन्स एंड मिनरल्स के साथ। जो हाई क्वालिटी जूस ऑपरेशंस होते हैं वो डिपेंड करते हैं कि कितना हाई क्वालिटी का रॉ मटेरियल हम यूज़ कर रहे हैं। बहुत सारे जो fruit juice हैं वो एक्सीलेंट सोर्स होते हैं विटामिन सी का, कुछ गु-, कुछ होते हैं गुड सोर्स कैरेटिन का, एंड बहुत सारे फ्रूट जूसेस में moderate amount of pyridoxine, inositol, folic acid and biotin present होता है। fruit juice को एज अ एनर्जी सोर्स भी माना जाता है क्योंकि इनमें रिच सोर्स होता है कार्बोहाइड्रेट का। जो ऑर्गेनिक एसिड fruit juice में प्रेजेंट होता है वो सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है एसिड बेस बैलेंस होता है जो बॉडी का, उसको मेंटेन करने में। तो जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होता है साउंड फ्रूट से। फ्रेशली जो हार्वेस्टेड फ्रूट है अगर आपके पास, या फिर रेफ्रिजरेटेड में रखा हुआ फ्रूट है, या फिर फ्रोजन स्टोरेज में रखा हुआ फ्रूट है, उसको हम लेंगे। उसके बाद उसकी वॉशिंग की जाती है। वॉशिंग का क्या महत्व होता है, इसे हम जो डर्ट होती है या फॉरेन ऑब्जेक्ट्स होते हैं फ्रूट के साथ उसको रिमूव कर देते हैं वॉशिंग के साथ, ठीक है। वॉशिंग से वो रिमूव हो जाती है। उसके बाद सैनिटेशन होती है। सैनिटेशन से लोड है जो कंटामिनेंट्स का वो डिक्रीज़ हो जाता है। उसके बाद फ्रूट्स को सॉर्ट किया जाता है। जो, अ, डिकेड फ्रूट हैं या फिर मोल्ड फ्रूट हैं जो ख़राब हो चुके हैं या फिर जिन पे कट लगा हुआ है, उन फ्रूट्स को अलग कर दिया जाता है। To make sure that the final juice will not have a high microbial load and desirable flavor or mycotoxin contaminants. For most fruit, बहुत सारे फ्रूट्स के लिए एक और स्टेप होता है पिटिंग और ग्राइंडिंग। ये JUICE EXTRACTION से पहले करना ज़रूरी होता है। हीटिंग एंड जो एडिशन है एंजाइम्स की, वो स्टेप भी प्रेफर किया जाता है before the mash is transfer to the extraction stage. जो जूस है उसको, उसको प्रेसिंग करके या फिर एंजाइमेटिक ट्रीटमेंट दे, देना पड़ता है फॉलोड बाय डिसेंटिंग। एंड जो एक्सट्रैक्टेड जूस हमारे पास आता है वो डिसाइड करता है characteristic of the final product. तो जो क्लाउडी जूस आता है उसको फर्दर उसकी क्लैरिफिकेशन करनी होती है।
जो कि कई बार नेसेसरी नहीं होती। उसमें कोर्स फिल्ट्रेशन इंक्लूड होती है या फिर कंट्रोल्ड सेंट्रीफ्यूगेशन इंक्लूड होती है, जिससे क्या होता है कि जो इंसॉल्युबल पार्टिकल्स होते हैं ना क्लाउडी जूस में से, वो निकल जाते हैं। क्लियर जूस के लिए कंप्लीट डीपैक्टाइजेशन करनी करनी होती है, जिसमें एंजाइम्स को ऐड किया जाता है, फाइन फिल्ट्रेशन की जाती है उनकी और हाई स्पीड सेंट्रीफ्यूगेशन की जाती है, जिससे विजुअल क्लैरिटी को अचीव किया जा सके। नेक्स्ट स्टेप इसमें होता है हीट ट्रीटमेंट या फिर नॉन थर्मल प्रोसेस होता है ये। ये सेफ होता है and stable juice and final packaging के लिए ये, ये एक सेफ स्टेप होता है। अगर सिंगल स्ट्रेंथ जूस है, इसको प्रोड्यूस करना है सिंगल स्ट्रेंथ जूस को, तो भी हीट ट्रीटमेंट किया जाता है। कंसनट्रेट जो जूस के लिए जो जूस है उसको वेपोरेटर में डाला जाता है, उसके बाद उसमें से वाटर है जो रिमूव किया जाता है। डिज़ायर्ड कंटेंट जब तक वाटर का उसमें ना पहुंच जाए तब तक उसको इवेपोरेट करवाया जाता है। कुछ प्रोसेस और भी कुछ प्रोसेस होते हैं जिसमें वाटर रिमूव किया जाता है, जैसे कि रिवर्स ऑस्मोसिस हो गया, फ्रीज कंसंट्रेशन हो गया। ये जो हीट सेंसिटिव जूस होते हैं उनको ये ज़्यादा अच्छे से सूट करते हैं। उसके बाद जो कंसनट्रेट हमारे पास आता है उसको फाइनल पैकेजिंग के लिए भेज दिया जाता है और उसे स्टोर कर लिया जाता है। ओके, तो जो हमारे पास इसके बाद सिग्निफिकेंस जो importent स्टेप है अब हम उनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, हमने JUICE EXTRACTION तक देख लिया, प्रेसिंग एंड डिसेंटिंग तक। तो जो एक्सट्रैक्टेड जूस हमारे पास आता है उसमें कुछ अमाउंट ऑफ सस्पेंडेड पार्टिकल होते हैं, जैसे कि ब्रोकन fruit juice हो गया, फ्रूट टिश्यूज़ हो गए, या फिर सीड हो गए, स्किन होगी, ठीक है, कुछ गम्स भी होती हैं, पेक्टिक सबस्टांस भी होते हैं, प्रोटीन्स भी होते हैं कोलाइडल सस्पेंशन में। ठीक है, तो जो कोर्स पार्टिकल्स होते हैं उनको रिमूव किया जाता है बाय स्ट्रेनिंग या फिर बाय सेडिमेंटेशन। अगर क्लियर जूस चाहिए तो उसमें कंप्लीट रिमूव करना पड़ता है जो भी सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं, फिल्ट्रेशन या फिर क्लैरिफिकेशन से या फिर फाइनिंग एजेंट या फिर एंजाइम से। जो फाइनिंग एजेंट होते हैं वो उसमें एंजाइम्स होते हैं, जैसे कि पेक्टोलिटिक एंजाइम हो गया, स्टार्च लिक्विफाइंग एंजाइम हो गया, या फिर प्रोटियोलिटिक एंजाइम होएगा हो गया। ठीक है, फाइनिंग दो टाइप की होती है, मैकेनिकल फाइनिंग और केमिकल फाइनिंग। जो मैकेनिकल फाइनिंग है उसमें इन्फ्यूजरल अर्थ यूज़ करते हैं, केमिकल फाइनिंग में जेलेटिन, एल्ब्यूमिन और केजियन यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो उसके बाद स्टेप होता है डिसइंटीग्रेशन। जूस है जो जूस का प्रोसेस स्टार्ट होता है क्रशिंग से। ये एक स्टेप होता है जो कि ब्रेक डाउन करता है सेल्स के टिश्यू को। ठीक है, तो इसमें हैमर मिल का यूज़ होता है या फिर grinding disc mill, grating mill, crusher, stoned mill, इन सब का यूज़ किया जा सकता है। डिपेंड करता है कि कौन सा fruit juice आप बना रहे हो। उसके बाद mash enzyme treatment होता है, उसमें हम डीपैक्टाइजेशन करते हैं जिससे विस्कोसिटी है जो जूस की वो रिड्यूस हो जाती है, जो स्लिपरीनेस है पल्प की वो भी रिड्यूस हो जाती है। उससे क्या है, क्या होता है कि इफ़ेक्टिव यूज़ कर पाते हैं हम डिसेंटर्स का एंड प्रेस कर, कर पाते हैं प्रॉपर तरीके से जितनी हमें चाहिए होती है। It is especially useful in processing mature and stored fruit that result in low low juice yield. तो हाइड्रोलिक रैक और फ्रेम प्रेस भी एक most common batch press system है जो कि स्मॉल स्केल ऑपरेशंस में यूज़ किया जाता है। बाकी टाइप के भी एक्सट्रैक्टर्स होते हैं जैसे कि हॉरिजॉन्टल पिस्टन प्रेस हो गया, ब्लैडर प्रेस हो गया, बेल्ट प्रेस हो गया। deareation, जो प्योर ऑरेंज जूस होता है वो एक्सट्रीमली ससेप्टेबल होता है adverse actions of the residual air is subjected immediately after extraction to to a high vacuum whereby most of the air as well as other gases are removed. अब हम पढ़ेंगे role of enzymes in fruit juice extraction. जो हम एंजाइम्स यूज़ करते हैं जूस इंडस्ट्री में वो कंट्रीब्यूट करते हैं कि यील्ड है जो जूस की वो बढ़ जाए और प्रोडक्शन है जो वेरियस टाइप ऑफ जूस की वो बढ़ जाए। The addition of pectinase aims in particular to degrade the pectic substance in the cell wall and middle lamella of the cells of plant, aiming to minimize the impact of these compounds on the characteristic of the final product such as color, turbidity and viscosity. जो pactinase एंजाइम होता है, पेक्टिनेजेस एंजाइम होता है, वो डिग्रेड करता है पेक्टिक सबस्टांस को जो कि सेल वॉल और जो मिडल लैमेला है सेल, प्लांट सेल की, ठीक है, उसमें प्रेजेंट होता है। तो इससे होता क्या है, जो फाइनल प्रोडक्ट हमारा आता है उसका कलर, उसकी टर्बिडिटी एंड विस्कोसिटी वो अच्छी बनती है। Enzymes are also able to remove bitterness, bitterness भी रिमूव करते हैं एंजाइम्स एंड पिगमेंट्स एक्सट्रैक्ट करते हैं। बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं एंजाइम्स की जूस इंडस्ट्री में। जो pectinase, cellulase and hemicellulase enzymes हैं ये JUICE EXTRACTION के लिए यूज़ किए जाते हैं। जो pectinase, cellulase and hemicellulase enzyme है, इस इनको जो क्लाउड, क्लाउड स्टेबिलिटी आ जाती है ना fruit juice and vegetable juices में, नेक्टर में, लिक्विफिकेशन करनी होती है अगर, या मसरेशन करनी होती है फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स की, तब इनको यूज़ किया जाता है। ये कुकिंग टाइम भी रिड्यूस कर देते हैं पल्सेस का, एंड ये रिहाइड्रेशन जो करेक्टरिस्टिक्स होते हैं ड्राइड वेजिटेबल्स के उसको भी रिड्यूस करते हैं, उसको भी इम्प्रूव करते हैं। ये जो एंजाइम्स है वो डिग्रेड करते हैं स्ट्रक्चरल पॉलीसेक्राइड्स को, इंटरफेयर, that जो कि इंटरफेयर करता है JUICE EXTRACTION में या फिर फिल्ट्रेशन में, क्लैरिफिकेशन में एंड कंसंट्रेशन में। ये जो एंजाइम्स हैं इनको मार्सिरेटेड और mash एंजाइम्स भी बोलते हैं क्योंकि इनकी एप्लीकेशंस JUICE EXTRACTION में भी है फ्रॉम जो, जो कि सिट्रस फ्रूट से आते हैं या फिर ट्रॉपिकल फ्रूट्स हो गए जैसे मैंगो, बनाना, पपाया और पाइनएप्पल, इनमें भी इसको यूज़ किया जाता है। एप्पल और पियर, पियर जूस में जो पेक्टिक एंजाइम्स होते हैं वो यूज़ किए जाते हैं प्रेसिंग एंड JUICE EXTRACTION को फैसिलिटेट करने के लिए। तो इससे जो फ्लकुलेंट प्रेसिपिटेशन होती है बाय सेडिमेंटेशन, उसमें ये हेल्प करते हैं, उसमें ये उसकी मदद करते हैं। एंड जो प्रेस फ्लॉकुलेंट बनते हैं ना सेडिमेंटेशन, फिल्ट्रेशन या फिर सेंट्रीफ्यूगेशन के दौरान, उसमें ये एड करते हैं। Combination of pecto pectinolytic enzyme are added to fruit and pressed fruit juice to reduce juice viscosity. जो पेक्टिनोलिटिक एंजाइम्स होते हैं वो जब जब हम एज अ कम्बिनेशन यूज़ करते हैं तो जो जूस की टर्बिडिटी या फिर विस्कोसिटी होती है ना उसको रिड्यूस करते हैं ये। Such viscosity reduction makes juice filtration, clarification and concentration more efficient. तो ऐसे जूस की जब हम विस्कोसिटी को रिड्यूस करते हैं तो वो और अच्छे से उसकी फिल्ट्रेशन, क्लैरिफिकेशन एंड कंसंट्रेशन है जो बन के आती है। In concentrated fruit juice it improves the efficiency of spray drying. Aspergillus niger and A oryzae ये प्रोड्यूस करते हैं मिक्सचर ऑफ पेक्टिनोलिटिक एंजाइम्स, जो जिसकी हमने पहले बात की कि ये जो पेक्टिनोलिटिक एंजाइम्स हैं वो विस्कोसिटी को रिड्यूस करते हैं। अब हम पढ़ेंगे पेक्टिनेजेस के बारे में। ये दो well recognised type of pectolytic enzymes हैं जो कि हैं पेक्टिन, पेक्टिनेस्ट्रेज एंड पॉलीग्लैक्टोरेनेज। जो इनका एक्शन है वो दिखाया गया है। बहुत सारे जो कमर्शियल pactinase एंजाइम्स हैं वो मिक्सचर होते हैं इनका, एंड बाकी एंजाइम्स भी कई बार होते हैं। जो कमर्शियल पेक्टोलिटिक एंजाइम्स होते हैं उनमें प्रिडोमिनेंटली पॉलीग्रो पॉलीग्लैक्टोरोनेज and pectin and pectate lyase utilise किए जाते हैं। लिक्विफिकेशन है जो वो both pectolytic and cellulolytic enzymes के कम्बिनेशन के बाद होती है, एंड ये दोनों का अगर हम कम्बिनेशन करते हैं तो ये सिनर्जिस सिनर्जेटिक इफेक्ट शो करते हैं। जो पेक्टिन्स है वो कोलाइडल होते हैं नेचर में एंड वो उसे सोल्यूशन सोल्यूशन में विस्कस बनाते हैं, holding other material in suspension. Pectin pectin esterase remove methyl groups from the pectin molecule, exposing carboxyl group which is which in the presence of bi or multivalent cations such as calcium from insoluble salt which are readily by removed. At the same time, polygalacturonase degrade macromolecule pectin, causing reduction in, in viscosity and destroying the pect-, protective colloidal action so that the suspended material will settle down. जो एक्सटेंसिव यूज़ है पेक्टोलिटिक एंजाइम्स का वो fruit juice, fruit juice में किया जाता है। पेक्टोलिटिक एंजाइम्स मो, एंजाइम्स को ग्रेप्स एंड अदर फ्रूट्स में ऐड किया जाता है ड्यूरिंग क्रशिंग और ग्राइंडिंग। इनसे उन, इनसे इन, इन जूसेस की इन जो यील्ड है वो बढ़ जाती है। On pressing wine from grapes so treated well will usually clear faster when fermentation is complete and have better colour. जो पेक्टिक एंजाइम्स होते हैं वो necessary necessary for high density जो fruit juice होते हैं, fruit juice कंसनट्रेट और प्योरीज होते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। जो सेलुलेजेस एंजाइम है ये भी एक कमर्शियल एंजाइम है जो कि कैपेबल होता है हाइड्रोलाइज करने में नॉन पेक्टिन जो पॉलीसेक्राइड्स होते हैं, जैसे cellulose हो गया, ग्लूकन्स हो गया एंड जाइलेंस हो गया, एंड इनको यूज़ किया जाता है सेल वॉल्स को फ्रैक्शनेट करने के लिए एंड लिक्विफाई करने के लिए जो भी बच जाता है सॉलिड्स उनको लिक्विफाई करने के लिए। जो नरिंजनेज नरिंजनेज एंड लिमोनेज एंजाइम है, इन दोनों को यूज़ किया जाता है हाइड्रोलाइज करने के लिए नरिंजन एंड लिमोनिन लिमोनिन को। ये बिटर कंपाउंड होते हैं जो कि ग्रेप फ्रूट में ज़्यादा मिलते हैं, जैसे ऑरेंजेस हो गया, ठीक है। Amylase and arabinase. Starch and arabin impart a cloudy appearance called haze when released into the juice from certain fruits. Hazes due to the starch are common in a juice from early season apple and can be degraded by amylases. Although arabinase is not a problem in extracted juice, it produces a permanent haze in concentrated juices where is it is it has limited solubility. अब जो बेनिफिट्स क्या क्या हैं एंजाइम्स के यूज़ करने के, एक तो जो जूस की यील्ड को बढ़ाता है, एक एफिशिएंसी है जो जूस फिल्ट्रेशन की उसको इम्प्रूव करता है, जूस की जो स्टेबिलिटी है एंड जो कंसंट्रेशन है उसको भी इम्प्रूव करता है, एंड जूस की क्लैरिटी को भी इन्हांस करता है जो एंजाइम्स हम यूज़ करते हैं जूस में, JUICE EXTRACTION में, एंड जो जूस की बिटरनेस है उसको भी रिड्यूस करता है। अब कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं fruit juice की प्रोसेसिंग में? पहले तो ब्राउनिंग हो जाती है जूसेस की एंजाइम के रिएक्शन की वजह से। Browning of juice due to the action of enzyme polyphenol oxidate oxidase inherent in fruits. Foaming of fruit juice that may lead to oxidation of vitamin C and pose problem during filling of juice in the packages. Bitterness of juice due to, due to the action of, uh, enzyme limonin and naringinase. Cloudy juice due to the pectinases substance or even bitter traits. Example जैसे कि ग्रेप, ग्रेप जूस में होता है। Thank you for watching. For notes contact, आप फॉर नोट्स के लिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो WhatsApp पे, एंड अगर आपको कोई सजेशन देना है या फिर, फिर आपको किसी टॉपिक पे लेक्चर चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।